ओके जी, अब इस लेक्चर के पार्ट में जो चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ ना, that is related to कि हमारी daily life में भाई किस तरीके से AI इफ़ेक्ट करती है, करती भी है कि नहीं करती। तो AI के ऊपर अगर हमने बात करनी है तो हमें ये भी पता होना चाहिए कि इसका हमारी लाइफ्स के अंदर अमल दखल है क्या। तो यही चीज़ हमें नहीं पता होती अक्सर औकात। AI पढ़ने बैठ जाते हैं, हमें पता होता नहीं है कि AI कर क्या रही है हमारे साथ। तो चलें आपको बताते हैं कि AI क्या कर रही है और AI क्या कर रही हो। सो AI बेसिकली हमारी daily life में बड़े काम सर अंजाम दे रही है। देर आर मैनी थिंग्स जो AI की वजह से हो रही हैं। पहली सबसे चीज़ आपके स्मार्ट असिस्टेंट्स, यानी कि सीरी होगी, अलेक्सा होगी, गूगल असिस्टेंट होगी, नहीं बोली, ठीक है। And there are many other things जो आप यूज़ करते हैं। यूट्यूब के ऊपर आपको पता है कि आप काफ़ी ऐसे लोग हैं पाकिस्तान के अंदर, मैंने कई अपने दोस्तों को देखा है, वो टाइप करने के बजाय क्या करते हैं, माइक को ऑन करते हैं, बोल के फ़लाँ चीज़ लगा दो, ठीक है, तो वो यूट्यूब फ़ौरन से लगा देती है। तो बेसिकली वो स्मार्ट असिस्टेंट है, वो आपकी असिस्टेंट है फ़ोन के अंदर जो आपको काम करने में हेल्प कर रही है। And there are many other keyboards as well जिस पे आप टाइप करने के बजाय सिर्फ माइक को दबाओ, वो ऑटोमेटिकली urdu लिखी जाती है। गूगल कीबोर्ड उसमें से एक है, अगर आप अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लें। So this is one of the smart assistants. Second, recommendation system. यार ये जो यूट्यूब के ऊपर आपको बाबा जी की वीडियो नजर आए, तो बाबा जी से मुराद हमारी codanics के यूट्यूब चैनल की अगर वीडियो आ जाती है, या there are many other channel जिनको मैं शाउट आउट यहाँ पे देना चाहूँगा। कैंपस एक्स है इंडिया का चैनल, एंड there Krish Naik का चैनल है, and there are like code basics channel है hindi के अंदर, and there are other channels है, इरफान मलिक साहब का चैनल है, and there are many other channel, अपना डॉक्टर ज़ीशान हसन उस्मानी साहब का चैनल है। जब आपको ये आ रहे होते हैं तो आपने देखा होगा, इसका मतलब ये है कि आप data science की चीज़ें ज़्यादा देख रहे हैं, आप Artificial Intelligence को पढ़ना चाह रहे हैं। दैट मीन्स कि गूगल को भी पता है कि ये बंदा या ये बंदी इस अकाउंट से फ़लाँ चीज़ को देख रहे हैं, तो आपको यूट्यूब पे वैसी रिकमेंडेशन आती है। नेटफ्लिक्स पे अगर आपको डॉक्यूमेंट्री देख लेते हैं तो आपको बार बार डॉक्यूमेंट्री आने लग जाती है। अमेजोन पे कोई एक परचेज़ कर लेते हैं चीज़ तो आपको बार बार वो आती है। आप दराज डॉट कॉम पे देख लें, देन गूगल पे अगर कोई चीज़ सर्च कर लें, इवन दो आप अपने दोस्तों के साथ मिलके कोई बात कर रहे हो, फेसबुक पे उसकी एड्स आने लग जाती हैं। ऐसा होता है कि नहीं होता? आपके साथ हुआ है कि नहीं हुआ, बताएं ज़रा। सबके साथ होता है। तो ये सब कुछ हमें बेसिकली एक प्रिसाइजली एडवर्टीज़मेंट के तौर पे चीज़ें नज़र आती हैं। यानी कि यूट्यूब का एक ही मकसद है कि आप इस पर बने रहें। इसी तरीके से नेटफ्लिक्स का, इसी तरीके से अमेजोन का, इसी तरीके से बड़े अदर जायंट्स का। तो recommendation system is one of them. Spotify के ऊपर आप देख लें, एप्पल म्यूजिक के ऊपर आप देख लें, there are many other apps जिनके अंदर recommendation system machine learning, artificial intelligence की बेस पे चलता है। अब भी आप कहेंगे कि आपकी लाइफ में कोई अमल दखल नहीं है, तो it's up to you. Autonomous vehicles, future के अंदर देर आर मैनी कंपनीज जो ऑटोनॉमस व्हीकल्स बना रही हैं कि ड्राइवर्स को चलना ही ना पड़े। चाइना के अंदर ऑटोमेटिकली ऑटोनॉमस व्हीकल ऑलरेडी चल पड़ी हैं। डिफरेंट अदर कंट्रीज यानी कि यूएस के अंदर अंदर मैनी अदर कंट्रीज जिन्होंने स्टार्ट ले लिया है और टैक्सीज जो हैं विदाउट एनी ड्राइवर, आप सिर्फ ऐप से बुक करेंगे, जहाँ पे आपकी लोकेशन होगी टैक्सी आ जाएगी, आपको लेके ड्रॉप कर देगी। So this is actually happening in in the world. So ये हमारी daily life के अंदर इनका रोल है। लैंग्वेज ट्रांसलेशन, आप में से कितने लोग हैं जो बाहर कंट्री में आ जाते हैं, चाइना में चले जाते हैं, जर्मनी में आ जाते हैं, मुझे जर्मन नहीं आती, अक्सर औकात मैंने गूगल ट्रांसलेटर खोला ही होता है, कोई डॉक्यूमेंट आ गया, कुछ भी आ गया। So there are many things जो पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करते थे, यार इसको ट्रांसलेट कर दो, यार ये फलां चीज़ कर दो, यार ये फलां चीज़ कर दो। Now you can use the power of AI to to do this language translation, ठीक है। टेक्स्ट टू स्पीच हो गया, and there are many other things like आपकी जो इमेजेस से टेक्स्ट निकालना है एंड बैकग्राउंड रिमूव करना, आई मीन एंडलेस चीज़ें हैं आपके सामने। फ्रॉड डिटेक्शन, बैंक्स के अंदर अगर आप कोई चीज़ एक रेगुलर बेस पे ट्रांजैक्शन कर रहे हैं so it's not a big deal, लेकिन जैसे ही आप कोई बहुत बड़ी अमाउंट एक ही दफ़ा निकालेंगे तो वो एक रेड अलर्ट आ जाएगा, फ्रॉड डिटेक्शन की उन्हें एक एल्गोरिथम एक हाईलाइट देगा, तो वो आपको कॉल बैक करके पूछते हैं हाँ जी आप ही हैं, अच्छा आपको बैंक आना पड़ेगा। So they actually want to preserve your identity और आपका जो पैसा है उसे बचाना चाहते हैं। तो फ्रॉड डिटेक्शन क्या होती है, कोई भी अनोमली जब आपकी ट्रांजैक्शन के अंदर डिटेक्ट होती है, ऑटोमेटिकली एल्गोरिथम क्या करता है, या तो आपका अकाउंट ब्लॉक कर देता है देन या कुछ और ऐसा मसले मसाइल कर देता है। So fraud detection is one of them जो बैंकिंग के सिलसिले में है। फिर मेडिकल डायग्नोसिस, ये जो पुराने दौर के अंदर एक्सरे आप ले आते थे तो और ऐसे लाइट की तरफ देख के डॉक्टर देख रहे होते थे, अभी भी देखते हैं बाय द वे। अब जो एडवांस टेक्नोलॉजी वो ये है कि इवन दो एमआरआई की जो इमेजेस हैं उनको भी आप मशीन लर्निंग के थ्रू एनालाइज कर सकते हैं। यानी कि एक एक्सरे हुआ है, एक AI बेस्ड एनालिटिकल टूल आपको रिकमेंड करता है कि यार ये फलां डिजीज़ हो सकती है, यार ये पोर्शन इसका एनोमलाइज्ड हो सकता है, या हो सकता है यहाँ पे ये अल्लाह ना करे कोई ट्यूमर है, ठीक है। तो वो ऑटोमेटिकली एक आपको हिंट दे देते हैं and then you have to do some tests, और उस रिकमेंडेशन के ऊपर आप मेडिकल डायग्नोसिस के ऊपर आगे जा सकते हैं। यार ज़्यादा नहीं, कोविड के दौरान आपको पता नहीं था, there are some there there are some apps, मेरी यूनिवर्सिटी ट्रेंटो इटली के अंदर उन्होंने एक ऐप बनाई थी, आपके सांस लेने की फ्रीक्वेंसी और उसकी बेस पे वो डिटेक्ट करके आपको बताते थे कि आपको कोविड नाइन्टीन हुआ है या हुआ था या होने वाला है या if there there are any chances. तो इस तरह की ऐप्स अवेलेबल हैं, ठीक है। फिर मेडिटेशन की ऐप्स हैं, there are many apps available कि आपको घर बैठे फिंगर टिप्स के ऊपर सारी की सारी चीज़ें मिल रही हैं। प्रिडिक्टिव मैसेज, आप मैसेज लिख रहे होते हैं आगे खुद ब खुद नहीं वो बताता रहता है कि यहाँ पे ये स्पेलिंग गलत है, इसको आगे लेके जाओ, और प्रिडिक्टिवली वो आपको बताता है कि स्मार्ट रिप्लाई करो, सो वो सब कुछ इसके अंदर आता है। फेशियल रिकग्निशन मैंने आपको पहले भी बता दिया, इमेजेस जो भी आपके सामने आती हैं आप उसको टैग कर सकते हैं लोगों के साथ। पर्सनलाइज्ड कंटेंट यानी कि स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म जो मैंने आपको बताया, यूट्यूब हो गया, नेटफ्लिक्स हो गया, स्पॉटिफाई हो गया, एप्पल म्यूजिक हो गया, आपका आ, कोई भी आ, जो सर्विस आप यूज़ करें गूगल के ऊपर, फेसबुक के ऊपर, आप जो रील्स भी इवन देख रहे होते हैं, जो चीज़ आप बार बार देख रहे होते हैं वो बार बार आपको आ रहे होते हैं। टिकटॉक इस वक्त इसी स्ट्रेटजी पे काम कर रहे हैं, ठीक है।
Then AI influence our daily life in many ways. Social media, smart homes, retail prices के ऊपर AI बड़ा इम्पैक्ट करती है। आप में से कितने लोगों को पता है जब आप ऑनलाइन एक प्लेन की टिकट बुक करते हैं ना, एक टाइम पे आप भी बुक कर रहे हैं और हो सकता है आपके तीसरे घर में एक और बंदा बुक कर रहा है, दोनों को प्राइसेस डिफरेंट आएंगी। आपको पता है इस बात का रीज़न क्या है? रीज़न ये है कि उसकी सर्च करने की फ्रीक्वेंसी की बेस पे उसको प्राइस आ रही है, आपकी सर्च करने की फ्रीक्वेंसी की बेस पे, और आपने पहले अगर देखा है, गूगल पे देखा है या किसी और जगह पे देखा है, तो आपको उसकी बेस पे प्राइस आती है। इसी वजह से लोग कहते हैं कि जब भी आप एयरलाइन की टिकट बुक करें इनकोग्निटो मोड में जाएं ताकि आपका डेटा वहाँ पे प्रिजर्व ना हो। And there are many other tools, आप वीपीएन लगा के टिकट्स बुक करें, या आप मतलब ये कि प्राइसेस का हेर फेर कैसे होता है आपकी सर्च हिस्ट्री की बेस पे हो रहा होता है रिटेल प्राइसेस का। और यही चीज़ें अमेजोन और डिफरेंट अदर पैकेजेस के ऊपर भी आती हैं। लॉजिस्टिक्स के ऊपर बड़ा AI का काम हो रहा है, healthcare के ऊपर है, फाइनेंस के ऊपर है, gaming industry one of the biggest industries in AI। और कस्टमर सर्विसेज आपको पता है कि चैट बोर्ड की दुनिया है आज, आज की दुनिया में जितना चैट बोर्ड के ऊपर काम हो रहा है कभी हुआ ही नहीं था। रिक्रूटिंग इंडस्ट्रीज, आप सीवीज़ भेजते हैं वो ऑटोमेटिकली एक एल्गोरिथम ही उसको रिक्रूट कर रहा है आज के दौर में। थाउजेंड सीवीज़ में से आपको दस ऐसी निकाल के देगा कि जिनके आप इंटरव्यू ले सकते हैं। So there are algorithms and companies are actually using those. Manufacturing के अंदर आपको भी पता है कि AI काफ़ी जॉब्स खा गई है, लेकिन इंशाल्लाह मैं आपको ये भी बताऊंगा कि AI ने जॉब्स बनाई कितनी है। Then photography के अंदर आप में से कितने लोगों को पता है कि पहले जो पुराना दौर होता था, आप किसी एक स्विट्ज़रलैंड या किसी ऐसी जगह पे जाकर खूबसूरत सी तस्वीर बना रहे हैं, प्रिंट करवा के लोगों को दिखाते फिर रहे हैं या फेसबुक पे लगा रहे हैं। अब अडोबी फोटोशॉप के अंदर जनरेटिव AI आ गई है। आपने अपने आप को सिलेक्ट करना है और कहना कि मुझे स्विट्ज़रलैंड के मैदान लगा दो, ऐसे भाग के अडोबी फायरफ्लाई पे चले जाएं। And there are many other generative AI tools as well. तो अभी एडिटिंग और फोटोग्राफी के अंदर बहुत बड़ा इनकलाब आया ड्यू टू AI, ठीक है। ट्रैफिक लाइट सिस्टम, आपको पता है कि सेंसर्स लगे हैं, अगर इंसान कोई खड़ा हुआ है या कोई गाड़ी खड़ी है तो ट्रैफिक लाइट सिस्टम ने उसकी बेस पे, फ्रीक्वेंसी की बेस पे रेड हो जाना है, ग्रीन हो जाना है या amber. Amber by the way UK के अंदर बोला जाता है, जिसे हम ऑरेंज कहते हैं। तो प्लीज़ एक छोटी सी असाइनमेंट यहीं पे ये बनती है कि आपने चैट के अंदर या कमेंट सेक्शन के अंदर एम्बर लिखना है, amber, A M B E R. Loan payment verification के ऊपर ये चीज़ यूज़ होती है, फ़्लाइट फेयर्स के ऊपर यूज़ होती है। और आपके माइंड में भी काफ़ी ऐसी चीज़ें आ रही होंगी कि AI कहाँ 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 पे यूज़ हो रही है, ज़रा बताएंगे मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर। अभी अगर आप बताएंगे आपको एक सरप्राइज़ मिलने वाला है। Then वो सरप्राइज़ ये है जो मैं बाद में बताऊंगा, अभी नहीं बताऊंगा। वो था ना एक कि मैं नहीं बताऊंगा, ये वही वाला सरप्राइज़ है। बाय the way ये छोटी सी असाइनमेंट्स अपने माइंड में रखिएगा। मैं यहाँ पे इस लेक्चर की रिकॉर्डिंग स्टॉप करता हूँ।